थोड़ा थोड़ा खाने की वजह से शायद आपको आलस्पन न महसूस हो, लेकिन आप आचन की प्रक्रिया को नहीं रुख सकते। अगर आप अपनी पूरिक शमता का उपयोग करना चाहते हैं, तो तेड़ से धाई घंटे के अंदर आपका पेट खाली हो जाना चाहिए। जब पेट में खाना मौझूद होता है, तो सफाय तंत्र काम करना लगभग बंद कर देता है। पेट साफ न होने का मतलब है, आप प्रॉब्लम्स को न्योता दे रहे हैं। देखिए अगर आप मानव शरीर को भीतर से जानते, आप खुदी इस पर गौर करते। बस देखिए कि जब पेट में खाना मौझूद होता है, तब शरीर कैसा महसूस करता है, और जब पेट खाली होता है, तब शरीर कैसा महसूस करता है। आप पाएंगे कि आपका शरीर और दिमाग बहतरीन रूप से काम करते हैं, जब पेट खाली होता है। अगर आपका पाचन तंत्र लगातार भोजन पचाने में लगा हुआ है तो स्वाभाविक है कि उर्जा की एक खास मात्रा उसमें जा रही है तो आपका शरीर और आपका दिमाग दोनों अपने बहतरीन स्तर पर काम नहीं करेंगे थोड़ा थोड़ा खाने की वज़य से शायद आपको आलसपन महसूस न हो लेकिन आप पाचन की प्रक्रिया को रोक नहीं सकते भोजन करने के बाद जब पाचन की प्रक्रिया शुरू होती है तो हर जानवर नीचे बैठ जाता है वो बस बैठ जाते हैं क्योंकि दूसरी चीजों के लिए परियाप्त उर्जा नहीं बचती है चाहे वो मासा हारी हो या शाका हारी हो हर जानवर खाने के बाद नीचे बैठ जाता है और ये इनसानों के लिए भी एक प्रक्रितिक ज़रूरत है खाने के बाद वो बैठ जाना चाहते हैं क्योंकि दूसरी चीजों के लिए परियाप्त उर्जा नहीं है अब आपको लगता है कि दिन में थोड़ा थोड़ा खाकर आप पूरा दिन एक्टिव रह सकते हैं देर से ढ़ाई घंटे के अंदर आपका पेट खाली हो जाना चाहिए योग हमेशा इसी चीज़ पर जोर देता है कि देर से दो घंटे के अंदर आपका पेट खाली हो जाना चाहिए पेट खाली होने का मतलब भूका होना नहीं जब उर्जा का स्तर नीचे चला जाता है, केवल तभी आपको भूख लगती है, नहीं तो आपका पेट खाली ही होना चाहिए जब पेट खाली होता है, पेट यानि पेट की थैली भोजन आथ के दूसरे भगों में चला जाना चाहिए आत में प्रक्रिया बिल्कुल अलग है, वो पाचन नहीं है, वो उर्जा को ग्रहन करना है, उसमें ज्यादा उर्जा नहीं लगती, पाचन प्रक्रिया में लगती है, जब खाना पेट की थैली में मौजूद हो, तो बहतर है कि आप अपनी गतिविधी को कम कर लें, अब अग अचन प्रक्रिया चल रही होती है, तो सफाई तंतर काम करना लगभग बंद कर देती है, असी प्रतिशत तक उसका काम रुख जाता है, जब मैं सफाई तंतर कहता हूँ, तो ये कोशिकाओं के स्तर पर है, शरीर का जो शुद्धिकरन हो रहा है, वो लगभग असी रखाते हैं, तो आपकी आंतों की सफाई की प्रणाली असरदार तरीके से काम नहीं करेगी, क्योंकि वेस्ट मैटर किसी खास समय पर बड़ी आत में नहीं आते, ये अलग-अलग समय पर आते हैं, तो आपको उसमें भी प्रॉब्लम्स होंगी, इसलिए आपका पेट भी प प्रणाली में आप देखेंगे, कि अगर आप एक आईरवेदिक डॉक्टर या किसी सिध्ध वैद्य या किसी के पास भी जाएं, तो सबसे पहले वे आपकी सफाई करेंगे, क्योंकि वो जानते हैं कि आपकी ज्यादातर प्रॉब्लम्स पेट साफ नहोने की वज़े से हैं और जिस तरह से लोग आज खा रहे हैं, पेट को साफ रखना उनके लिए एक बड़ी चनौती बनने वाला है, मान लीजिए कि आप हमेशा की तरह एक भर पेट भोजन करते हैं, एक भर पूर भोजन, और बीच में या तो हम कुछ न खायें, या अगर हम बहुत अक्टिव ह तो कुछ फल वगरा खा सकते हैं, तो आप देखेंगे कि आपका पेट हमेशा साफ रहेगा, और लोगों को इसे आजमाना चाहिए, खुद को एक दिन साफ करके उन्हें देखना चाहिए कि कैसा महसूस होता है, अचानक आप अपने भीतर कुछ हलका और सुन्दर महसूस कर हर दिन आपको इसी तरह महसूस होना चाहिए